दोस्तों, हम लोग patta gobhi तो कई तरीके से बनाते हैं। यदि आप ये लाजवाब patta gobhi ki sabzi इस तरीके से बना के तैयार करेंगे तो सच मानिए दोस्तों, जहाँ आप एक या दो रोटी खाते होंगे, कहीं ज़्यादा खाने वाले हैं। और यदि आप इसके साथ लच्छेदार पराठा बना लेती हैं तो फिर कहने ही क्या। इस रेसिपी को बनाना बहुत ही आसान है, क्योंकि ये बहुत ही कम तेल और मसालों से तैयार हो जाती है। आप इसको दाल चावल के साथ साइड डिश के रूप में भी परोस सकते हैं। तो आइए दोस्तों, इस रेसिपी को हम बनाना शुरू कर लेते हैं। patta gobhi ki sabzi बनाने के लिए हमें चाहिए ताज़ा patta gobhi, जिसको मैंने पतले पतले स्लाइस में कट करके रखा हुआ है, एकदम लच्छेदार। इसको हम गर्म पानी में डाल के रखेंगे, ऐसा करना बहुत ज़रूरी है। patta gobhi को हमेशा गर्म पानी में डाल के थोड़ी देर के लिए रखना चाहिए दोस्तों। और यहाँ पे देखिए दोस्तों, हमने दो छोटे चम्मच तेल को अच्छे से गर्म किया और आधा चम्मच हमने इसमें जीरा ऐड कर लिया और आधा चम्मच ही हम इसमें राई को ऐड करेंगे। और अब यहाँ पे हम ऐड करेंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च दोस्तों हम यहाँ पे थोड़ी सी ज़्यादा ऐड कर रहे हैं क्योंकि हम इस सब्जी में लाल मिर्च पाउडर को ऐड नहीं करेंगे, तो यहाँ पे हम थोड़ी सी ज़्यादा मिर्च को ऐड कर लेंगे। अब इसको हम चला भी लेंगे और मीडियम आंच पे ही हम इनको भूनेंगे। अब इसमें हम प्याज को ऐड करेंगे। एक मीडियम साइज़ की प्याज मैंने ली और इसको पतले पतले स्लाइस में कट करके रखा हुआ था, उसको हम ऐड करेंगे। और बस प्याज को हमें बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है दोस्तों, बस हल्का सा ही सॉफ्ट करना है। दोस्तों, सब्जियों में कीड़ा निकलना तो आम बात है, लेकिन bandh gobhi में निकलने वाला टैपवर्म जो कि स्वास्थ्य के लिए बहुत ही ज़्यादा हानिकारक होता है, तो हमें हमेशा bandh gobhi को गर्म पानी से ही धोना चाहिए और शिमला मिर्च को भी हमें हमेशा गर्म पानी से धोना चाहिए दोस्तों, इस बात का हमें विशेष ध्यान रखना है। तो अब यहाँ पे प्याज अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो चुकी है। अब इसमें हम शिमला मिर्च को ऐड करेंगे। ये देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पे शिमला मिर्च को एकदम पतले पतले स्लाइस में कट किया हुआ है, इसको हम इसमें ऐड कर लेंगे। इन सभी सब्जियों को दोस्तों हमें देर तक नहीं भूनना है, बस हल्का सा ही भूनना है। और अब इसमें हम हल्दी को ऐड करेंगे। हल्दी दोस्तों इसमें हम बहुत थोड़ी सी ऐड करेंगे क्योंकि इस सब्जी में बहुत ज़्यादा हल्दी बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है, तो बहुत थोड़ी सी ही हमें हल्दी यहाँ पे ऐड करनी है, बस हल्का सा कलर देने के लिए। तो इसको भी हम हल्की आंच पे भून लेते हैं। अब इसमें हम दोस्तों अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। अदरक और लहसुन का पेस्ट हम बाद में ही ऐड करेंगे, जिससे कि इसका फ्लेवर इसमें अच्छे से बना रहना चाहिए। तो अब इसको भी हल्का सा हम भूनेंगे, तभी हम इसमें patta gobhi को भी ऐड करेंगे। आंच को यहाँ पे हम धीमा करेंगे और सारी patta gobhi हम एक साथ ही ऐड कर लेंगे।
दोस्तों, इस सब्ज़ी में हम पानी को बिल्कुल भी ऐड नहीं करेंगे, क्योंकि ये जो सब्ज़ियाँ हैं, जब हम भूनेंगे इस सब्ज़ी को धीमी आंच पे तो ये पानी को छोड़ देती हैं, इसलिए हमें पानी का इसमें बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, लगभग पाँच मिनट हो चुकी हैं, सारी सब्ज़ियाँ अच्छे से सॉफ्ट हो गई हैं और ये पहले से काफ़ी कम दिख रही हैं। तो यहाँ पे हम स्वाद अनुसार नमक को ऐड करेंगे। नमक को बहुत ही ध्यान से ऐड करेंगे दोस्तों, क्योंकि ये जब सब्ज़ी पक जाती है तो बहुत ही कम हो जाती है तो इसलिए हम नमक को बहुत ही ध्यान से ऐड करेंगे। हमने यहाँ पे गरम मसाला को भी ऐड कर लिया है, ये देखिए। मैंने यहाँ पे किचन किंग मसाला को ऐड किया है दोस्तों। एमडीएच का जो किचन किंग मसाला आता है उसको हमने इसमें ऐड किया, जिसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इस सब्ज़ी में। आप चाहें तो कोई सा भी मसाला ऐड कर सकते हैं, लेकिन ये मसाला जो इस सब्ज़ी में मैंने ऐड किया वो बहुत ही अच्छा फ्लेवर देता है इस सब्ज़ी को, जो कि आसानी से मार्केट में मिल जाता है। अब इसको हम दो तीन मिनट के लिए ढक के पकाएँगे, ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है। और अब यहाँ पे दो या तीन मिनट ही हुए होंगे दोस्तों, ये सब्ज़ी अच्छे से पक चुकी है, क्योंकि हमें इस सब्जियों को क्रंची रखना है दोस्तों, ज़्यादा नहीं गलाना है बिल्कुल भी। तो अब लास्ट में भी हम थोड़ा सा किचन किंग मसाला ऐड करेंगे। और अब इसमें हम लंबी कटी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे, सिर्फ अच्छा दिखने के लिए दोस्तों। और धनिया को ऐड करेंगे। धनिया को हम काट के ऐड नहीं करेंगे दोस्तों, इसकी पत्तियाँ जो छोटी-छोटी होती हैं उसको हम निकालेंगे तब ऐड करेंगे। मिक्स करेंगे और सबसे लास्ट में हमें ऐड करना है इसमें नींबू का रस। नींबू का रस हम इसमें ज़रूर ऐड करेंगे, जो कि बहुत ही अच्छा लगता है। चटपटा खट्टा बहुत ही टेस्टी सब्जी बनके तैयार होती है। तो ये लीजिए दोस्तों, तैयार है patta gobhi ki sabzi. आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए थैंक यू.